हेलो दोस्तों रूपल इस्टट फारम यूटूब चैनल पर आप सभी का हर्दीक स्वागत है आज यह गोड़ी आप देख रहे हो यह गोड़ी का नाम है गोड़ी का नाम है रानी आप देख रहे हो रानी को जब मैं गोड़ी को उड़ाए से लाया था खरित कर जब इसकी कंडिशन बहुत विक थी आज तो माशालला हमने इसको खिलाई पिलाई साफ सफाई की तो इसकी कंडिशन आप देख रहे हो और भी ये गोड़ी जा रही है वापी के पास जो हमारे अच्छे दोस्त है जो वापी वाले हमारे जो दोस्त है असद खान वो इसके न्यू ओनर है और सिर्फ जा नसीब फामा उस पर रखने के लिए ये गोड़ी को गोड़ी को उन्होंने खरी दिये ये गोड़ी पर बच्चे भी राइडिंग कर सकते है प्लस ब्रेडिंग की चालू है इन्हें ये गोड़ी ने पहले एक बच्चा दिया हुआ है मत्थे का प्लेज इसका बहुत अच्छा है आप देख सकते हो आप देख रहे हो जो हमारे अशद खान है जो नवाप डाबे वाले नवाप डाबा है उनको वापी के अंदर बच्ची राइडिंग कर रही है पिल्कुल गरीब है बस रोको जो अमारे वापी की हस्ती अशद खान जो नवाप डाबे वाले और जान असीम उनका फामाउस है वहाँ पे रानी गोड़ी रवाना हो रही है करो भी या लोड़ इसको और माशालला इसकी तब्यत पानी और वहाँ जाके अच्छी हो जाएगी आप देख रहे हो गोड़ी रवाना हो रही है जान असीम फामाउस के लिए हमारी यही दुआ है अशद खान इसको बहुत अच्छी तरह रखे और उनको भी गोड़ी सुखी रखे राइडिंग का मज़ा दे ब्रेडिंग का पलपर्स के लिए ले जाते ब्रेडिंग में बच्छे अच्छे प्रमोट करें इसी हमारी दुआ है और यह उनलाइन ओडर हुआ था आप देख रहे हैं अपने बड़े भीया ने गोड़ी का पेर बान दिया है आराम से गोड़ी रानी और यह खटिया लाए हुआ है क्योंकि सेप्टी रहती है खटिया बानने से पीछे आप देख रहे हैं पीछे खटिया बान दिया हुआ है रानी की पूरी सेप्टी के लिए और गाड़ी पूरी पैक है जो वापी जाएगी हमारे अस्त खान के उधर पूरे रात को गाड़ी निकलेगी अभी गोड़ी को ठंड ना लगे कोई बारिस का भी मोसम थोड़ा हलक की गाड़ी है यह रानी गोड़ी ने हमारा और अशद खान का अच्छा एक रिलेशन बना दिया अच्छी गहरी दोस्ती कर दी जो वापी की नामी नामी इंसाने अशद खान जो नवाब ढाबे वाले हैं वह ओके थेंक यू असलाम अलेकूम